shaheen bagh में एक ऐसी माँ है जिनके गोद में एक महीने का बच्चा है, पर उसके बावजूद भी वो प्रतिदिन जो है shaheen bagh के इस no to C A and no to N R C के इस मुद्दे पर जो है वो डट कर यहाँ पर बैठी हुई हैं। आइए the Sunday post के माध्यम से हम उनका आपसे परिचय कराते हैं और क्या है उनकी सरकार से मांग, ये सब भी आपको बताते हैं। मैम, क्या नाम है आपका?
रेहाना खातून।
रिहाना खातून। आपके बच्चे का आपके बच्चे का क्या नाम है?
उम्मे हबीबा।
जी, आप इस protest में डेली आ रहे हो?
बारह दिन की थी तभी तब से आ रही हूँ। एक महीना से ऊपर इस यही में हो गया उसको ले लेके आते हुए। जब जो बारह दिन की थी ना यहाँ पे लेके आई थी, वो अब से रात दिन यहीं पे रहती हूँ। सुबह में पाँच बजे जाती हूँ, फिर तीन बजे यहाँ पे आ जाती हूँ। घर भी देखना है, यहाँ पे भी देखना है, बच्चे सबकी संभालना है, हर चीज़ भी करना है।
ये जो ये जो CAA कानून है मैम, इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हो?
मोदी जी आपस लेंगे तभी हटेंगे हम लोग यहाँ पर से, नहीं तो नहीं हटेंगे, यही जगह रहेंगे, चाहे जान भी दे चली जाएंगी ना, मगर यही जगह रहेंगे।
यहाँ पर सांझी विरासत, जो हमारी देश की जो संस्कृति है, hindu muslim सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई, उसके नारे लगते हैं, उसके पोस्टर मैंने देखा। आप क्या कहना चाहोगी जो बीच बीच में जो कानून सरकारें लाती है, इस पर क्या कहना चाहोगी?
पहले पब्लिक लोग बर्दाश्त करते थे, मोदी जी भाई तीन तलाक के बारे में, वो भी मोदी जी बाबरी मस्जिद के बारे में मुसलमान लोग बर्दाश्त किए, सब हिंदुस्तान। अब तो बर्दाश्त करने वाली बात नहीं है ना, हद से गुजर गया बाद।
वो कहते हैं कि जो कानून है वो नागरिकता देने का कानून है, छीनने का नहीं है। इस पर क्या कहना चाहोगे?
नहीं, वो छीनने का कानून है, देने
सबको मिलनी चाहिए ना, खाली हिंदुओं को जैनियों को इन्हें की मिल रही है। नागरिकता अगर मिल रही है तो सब मुसलमानों को मिलनी चाहिए। ये कोई बंटवारे की तो नहीं है ना, ये सबके लिए है नागरिकता। या खाली
मतलब आप लोग की आपत्ति ये है कि धर्म के नाम पर उन्होंने क्यों उसका भेद क्यों किया?
ये भेद क्यों करा जा रहा है? यही है, भेद करा जा रहा है ना।
नहीं, भेद नहीं करना चाहिए, भेद नहीं करना चाहिए।
ये कोई hindu ना मुसलमान, इसमें किसी का कुछ नहीं है, ये सिर्फ पूरे हिंदुस्तान के लिए है। ये सबको अगर मिल रही है तो सबको मिले, नहीं मिल रही तो किसी को नहीं मिले, सबके लिए है ये।
आपकी मांग क्या है सरकार से? अभी जो इतने दिन से आप यहाँ लगातार बैठ,
हमारी मांग है नागरिकता आपस करे, एम पी और सबको आपस कर दे, हम लोग उठ जाएंगे यहाँ।
आप सब आप सब महिलाएं हैं, इनकी गोद में बच्चा भी है, घर का भी काम करके आते होगे, डेली आ रहे हो, twenty four into seven hour आ रहे हो, दिक्कत का सामना करना पड़ा होगा, समस्याएं आती होंगी, पर परिवार से सपोर्ट मिल रहा है।
जी जी।
हाँ, परिवार भी लोग भी है, बच्चे के लिए भी, हर चीज के लिए।
ये सारे बच्चे पढ़ रहे हैं, सारे बच्चों की पढ़ाइयाँ खराब हो रही हैं। ये क्या हो रहा है जामिया में, jnu में?
हमसे अगर ये हिंदुस्तान में रहने का हक छीन रहा है मोदी, तो क्यों? हमारी तो पीढ़ी सारी यहीं पर ही है, मरी हैं, यहीं दफन हुई हैं, तो हमसे क्यों छीना जा रहा है? हैं सारी पीढ़ी हमारी यहीं पर ही मरी हैं, हैं सभी, हम भी, हमारे बच्चे भी सभी हिंदुस्तान के हैं, तो हमसे कैसे छीनेगा?
क्या अलीगढ़ में हो रहा है, क्या jnu में हो रहा है, क्या जामिया में हो रहा है, बच्चों के किस कदर अत्याचार हो रहे हैं, तो हमें दिख नहीं रहा। हमें कोई भी पार्टी नहीं भड़का रही, अपने उससे खड़े हैं हम, अपने दुख लेके खड़े हैं, हमें कुछ नहीं बहका रहा
हैं हम लोग।
यहाँ कितने बजे आप लोग आ जाती है और कितने बजे जाती है यहाँ से?
हम सुबह आते हैं, शाम को जाते हैं, रात में
दिन दिन पूरी रात रहते हैं, पूरे दिन रहते हैं, कम से कम चालीस पचास
अरे कर रहा है
घर जाता है, एक दो घंटा के लिए घर जाता है, घर संभालते, बच्चों को संभाल के यहाँ पे भी आना पड़ता है।
करके मोदी चला रहा है।
क्या कह आप आप क्या कह रहे हैं?
हम ये कह रहे हैं कि भाई जनता ने आपको जिताया, कुर्सी दिया, हम जा कि भाई आप देश के लिए कुछ काम करो। आपका ये काम रहा कि hindu मुसलमान और ये कानून ला रहे हैं, नोटबंदी कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं और बीच में ला रहे हैं, मोहरा बना रहे हैं कांग्रेस।
मैं ये पूछना चाहती हूँ कि अभी तक कोई भी सरकारी आदमी यहाँ नहीं आया, ठीक है? कितने दिन तक ये जज्बा रहेगा? जब
दिन तक रहे।
और ऐसी नहीं वापस लेगा मोदी, जब तक मर जाएंगे दो गज जमीन तो हमको मिलेगी दफन के लिए, लेकिन नहीं हटेंगे यहाँ से।